नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर Produce Marketing Committee के बारे में। हम लोग देख सकते हैं कि पिछले कुछ महीनों से केंद्र सरकार ने ऑर्डिनेंसेस लाई हैं, फार्म के ऊपर एक्ट्स लाई है, उन ऑर्डिनेंस को एक्ट में बदला है, तो उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हो चुका है, वाद विवाद हो चुका है। तो इस पर्टिकुलर डिस्कशन में हम लोग बात करेंगे आइडिया नीति आयोग के जो मेंबर है रमेश चांद की, जो कहते हैं एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कमिटीज हमारे भारत में आई थी एक सॉल्यूशन बनकर, लेकिन वो प्रॉब्लम कैसे बन गई। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखेंगे कि APMC का इतिहास क्या है, कैसे APMC एक सॉल्यूशन थी और कैसे वो प्रॉब्लम बन गई है, और आगे जो हमारे जो नए एक्ट आए हैं केंद्र सरकार द्वारा, क्या वो अच्छे हैं या बुरे हैं। तो चलिए एक व्यापक विश्लेषण करते हैं इस चीज़ पे। Let's begin the discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के चैनल का आईडी सेम है। उसके अलावा StudyIQ आपके लिए है comprehensive prelims का mains program for UPSC 2021। For more information download the app. जैसे कि मैंने आपको खबर बता दी है कि पिछले कुछ महीनों से हम लोगों ने देखा है कि केंद्र सरकार ने ऑर्डिनेंसेस लाई थी जून में, उसके बाद मानसून सत्र में उन ऑर्डिनेंसेस को एक्ट में भी तब्दील किया हुआ है। बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए थे पंजाब में, हरियाणा में फार्मर प्रोटेस्ट हुए थे। तो उसमें से एक स्पेसिफिक एक्ट है farmers produce trading and commerce act 2020। तो इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन है, फार्मर्स की तरफ से बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो हम लोग देखेंगे कि ये APMC से कैसा जुड़ा हुआ है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं APMC का इंटेंशन क्या था, क्या आउटकम्स है, तो इसको थोड़ा अच्छे से समझेंगे और इस farmer produce trading and commerce act के बारे में एक कंक्लूजन करेंगे। तो सबसे पहले तो देखते हैं इतिहास हमारे APMCs का। अगर हम लोग देखें हमारे एग्रीकल्चर मार्केट्स को कब से रेगुलेट किया जा रहा है, ये रेगुलेशन आ चुका है जब से ब्रिटिश हम पे रूल कर चुके हैं। ब्रिटिश लाई थी governance with respect to APMC। सबसे पहली बार रॉ कॉटन जो था उसके ऊपर ब्रिटिश की नज़र पड़ गई थी और पहला जो कमोडिटी था वो रॉ कॉटन ही था जिसको ब्रिटिश ने रेगुलेट किया था। और सबसे पहला हमारे इंडिया में एक्ट था Berar cotton and grain market act 1887, जिसके तहत जो ब्रिटिश रेसिडेंट थे बेरार के, उनको पावर मिल गया था ताकि वो डिक्लेयर करे किसी भी जिले के एक असाइंड एरिया को एग्रीकल्चर परचेज और सेल मार्केट करके। तो जो भी उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में उपज होगी, जो भी आउटपुट निकलेगा वो वहीं पे सेल होगा। कहाँ पे? उस पर्टिकुलर असाइंड मार्केट में। तो ये थी शुरुआत हमारे APMCs की। समझ लीजिए कि this was the root of APMC। उसके बाद रॉयल कमीशन ऑफ एग्रीकल्चर आया 1928 में, जिन्होंने क्लियरली बताया कि हमको सेटअप करना चाहिए रेगुलेटेड मार्केट्स पूरे देश में। फिर जाकर ब्रिटिश सरकार ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक मॉडल बिल लाया, agriculture produce marketing regulation bill क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एग्रीकल्चर स्टेट लिस्ट में था, तो उस टाइम पे भी प्रोविंसेस लिस्ट में था, तो उन्होंने प्रोविंसेस को पावर दिया था कि आप एक मॉडल बिल ले आई जिसके तहत आप agriculture produce marketing regulation act ले आएगा। लेकिन ज़्यादा इसके ऊपर कुछ विचार विमर्श नहीं हुआ, स्टेट्स इसको नहीं लाए। फिर इवेंचुअली इंडिपेंडेंस के बाद ही हम लोग देख सकते हैं कि 1960 और 70 के दशकों में बहुत सारे राज्यों ने अपने अपने राज्यों में agriculture produce marketing regulation act ले आए, जिसके तहत APMCs थे जो इस पर्टिकुलर एरिया को रेगुलेट करेंगे। तो 1960-70 के दशक में हमारे APMCs आए, जिसका इतिहास रहा है ब्रिटिश से जुड़ा हुआ। तो हम अभी तक पहुंच चुके हैं कि APMC सेट हो गई है। तो चलिए देखते हैं कि APMC का क्या रहा है एक प्रोग्रेस रिपोर्ट। अगर मैं शुरुआती दौर की बात करूं, 1960 और 70 के दशक में APMC काफ़ी ही अच्छे इंटेंशन के साथ आया था, क्योंकि अगर हम लोग उससे पहले की बात करें, समझ लीजिए मैं किसान हूं, तो मुझे अपना जो प्रोड्यूस आउटपुट आया है उसको मुझे बेचना है, तो मैं पहले कहाँ बेचता था? गांव के ज़मींदार हो गए, लैंडलॉर्ड होंगे, बड़े कोई बिजनेसमैन होंगे, उनको बेचता था। तो वो एक्सप्लॉइट करते थे, उन्हीं के पास क्रेडिट आता था, तो प्राइस बहुत ही कम मिलता था। तो इस सारी चीज़ों से फार्मर को प्रोटेक्ट करने के लिए APMC लाया गया। APMC में एक्सप्लॉयटेशन, इंटरमीडिएरीज जो मिडलमैन होते हैं उन सबसे बचाने के लिए लाया गया और APMC को ये मैंडेट किया गया कि आप एक छोटा सा फीस ले लीजिए, जो भी फी रहेगा, मार्केट फी, यूज़र फी, जो भी कमीशन रहेगा, उस, आप उस कमीशन को लीजिए। लेकिन इस कमीशन या फीस का क्या उद्देश्य था? इसका उद्देश्य ये था कि इस फी या इस कमीशन को कलेक्ट करेंगे APMC, agriculture produce marketing committee, और उसको उसी मंडी को बढ़ावा देने के लिए इस्तेमाल करना था। मतलब वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना है, वहाँ पे गोडाउन्स बिल्ड करने हैं, कोल्ड स्टोरेज बिल्ड करने हैं, लेकिन ये सब नहीं हुआ। हालांकि इनिशियल ईयर्स या फिर इनिशियल डेकेड्स में बताऊं, APMC काफ़ी सक्सेसफुल था क्योंकि इंटरमीडिएट्स को हटा दिया। अभी मैं अगर किसानों में डायरेक्टली जाके मंडी में अपना आउटपुट बेच दूंगा, जो भी मैंने उगाया है मैं उसको बेच दूंगा हार्वेस्ट के बाद, और मुझे डिसेंट प्राइस मिलेगा क्योंकि वहाँ पे ऑक्शनिंग होती है। तो कॉम्पिटिटिव बायर्स है उसी पर्टिकुलर लाइसेंस्ड मार्केट में, लाइसेंस्ड ट्रेडर्स है, वो ऑक्शन करेंगे और खरीदेंगे। तो कुछ हद तक 2 से 3 दशकों तक APMC काफ़ी अच्छा चला 1991 तक, क्योंकि 1991 से पहले हम भी स्टेट कंट्रोल्ड थे बहुत हद तक, तो यहाँ पे स्टेट का बहुत बड़ा रोल बनता था। लेकिन 1991 के बाद क्या हुआ, हम लोगों ने
एलपीजी रिफॉर्म्स लाए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन रिफॉर्म्स लाए। इससे एक ऑप्शन बढ़ गया लोगों के पास, लेकिन वही ऑप्शन किसानों के पास नहीं बढ़ा। और इसी के साथ ही साथ APMC की प्रॉब्लम्स शुरू हुई। मैं आपको सिंपल सा एग्जांपल देके बहुत ही संक्षिप्त रूप में समझाता हूं।
देखिए 1990 से लेकर 2000 तक अगर मैं बात करूं, हम लोगों ने एलपीजी रिफॉर्म्स लाए, तब भी गवर्नमेंट का बहुत कंट्रोल था। तो उस टाइम पे अगर मुझे एक मोबाइल लेना था, if I wanted a mobile network, तो मेरे पास किसका अवेलेबल था? केवल B S N L, M T N L available था। मतलब एज अ कंज्यूमर मेरे पास ऑप्शन ज़्यादा नहीं है। तो किसानों के पास भी सेम ही है कि उनके पास ऑप्शन ज़्यादा नहीं है, APMC में बेचना है, APMC अच्छे से चल रही है तो मैंने बेच दिया। लेकिन 2000 के बाद हम लोग देख सकते हैं कंपटीशन बढ़ गया। अभी मेरे पास B S N L, M T N L के अलावा I have Airtel, I have Jio, I have Idea, बीच में बहुत सारे नेटवर्क जैसे वीडियोकॉन, वर्जिन मोबाइल, बहुत सारे आके चले गए। तो ऑप्शन था, तो कंज्यूमर के पास ऑप्शन आ गया। क्या किसानों के पास ऑप्शन आया है? वो नहीं, किसानों के पास अभी भी ऑप्शन नहीं है, APMC में ही जाके बेचना पड़ेगा, इतना सारा लिबरलाइजेशन होने के बाद भी। तो समझिए यही प्रॉब्लम है उनके साथ भी, उनके पास विकल्प नहीं है। तो अगर मैं प्रॉब्लम्स की बात करूं, क्या हुआ 1990 के बाद? पहला तो हो गया कि रिस्ट्रिक्शन हो गया कि फार्मर्स को एक ही जगह जाके बेचना है, और दूसरा प्रॉब्लम ये हो गया कि जो ये APMCs थे ये मोनोपोलिस्टिक बन गए, बहुत ही ज़्यादा रिस्ट्रिक्टिव बन गए कि अगर किसी किसान को बेचना है तो आपको यहीं पे आके बेचना पड़ेगा। और जो फीस थे, जो यूज़र फीस थे, कमीशन थे, तो वहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड फीस आ गए बहुत ज़्यादा, इतने ज़्यादा फीस आ गए, इतने ज़्यादा मिडलमैन आ गए सर्विस देने के लिए, तो फीस को इस्तेमाल नहीं किया गया इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, इसको एक टैक्स की तरह इंपोज किया गया। स्टैट्यूटरी लेवीज आ गई, वैट आ गया, बहुत ही हेफ्टी फीस आ गई, जिससे मार्केट खुद ही डिस्टॉर्ट हो गया और प्राइस बढ़ता गया, जिसका अल्टीमेट भुगतान भरना पड़ा किसानों को। तो इन जनरल हम लोग देख सकते हैं कि APMC की जो एजेंट थे, कमीशन एजेंट थे, मिडलमैन थे, उन्होंने कार्टेल बना लिया और उन्होंने शुरू कर दी मोनोपोसोनी। मोनोपोसोनी मतलब सिमिलर टू मोनोपोली है, लेकिन मोनोपोसोनी में खरीदने वाला एक ही इंसान है, बेचने वाले किसान तो बहुत है, लेकिन खरीदने वाला एक ही है। कौन है वो? कार्टेल है जो APMC आपकी मंडी में है, सारे के सारे मिलके वही खरीदेंगे। तो एक मोनोपोसोनी बन गई वहां पे, मिडलमैन का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ गया। तो इसकी वजह से हम लोग देख सकते हैं कि क्या हुआ, बहुत सारे इश्यूज आ गए। एक तो फ्रैगमेंटेड मार्केट हो गए, हर जगह अलग-अलग रेट चल रहा है, हर राज्यों में अलग-अलग आपके फीस चल रहे हैं, हाई फीस हो रहा है, मार्केट्स ही कम हो रहे हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की तो मैंने बात कर दी, कोल्ड स्टोरेज नहीं हो रहा है। अगर आप फीस कलेक्ट कर रहे हो और उसको आपके मार्केट बढ़ाने में नहीं डाल रहे हो तो प्रॉब्लम तो होगी होगी। वेस्टेज होने लगा, बहुत ज़्यादा लाइसेंसिंग की बातें होने लगी, क्योंकि मिडिलमैन के पास लाइसेंस आ गया, जिसके पास भी ट्रेडर के पास लाइसेंस है वही ट्रेड कर रहा है, तो अल्टीमेट नुकसान हुआ फार्मर का। मार्केट इंफॉर्मेशन की एसिमेट्री हुई। अगर आप देखो आपके ही जिले में अगर एक APMC है, वहां पे रेट चल रहा है एक्स, बगल वाले जिले में चलेगा वाई, तो डिफरेंस आ गई, एसिमेट्री हो गई। और साथ ही साथ क्रेडिट इनएडिक्वेट क्रेडिट की फैसिलिटीज़ की प्रॉब्लम भी शुरू हो गई बिकॉज ऑफ APMC मोनोपोली। तो ये सब प्रॉब्लम्स आ गई APMC में। यही रमेश चांद कहते हैं कि जो इंटेंशन के साथ APMC आया था, काफ़ी अच्छा इंटेंशन था, फार्मर्स को बचाने का इंटेंशन था, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ, वो एक सॉल्यूशन के बदले खुद ही एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन गया। तो इसी को रिजॉल्व करने के लिए सरकार ने क्या किया, सरकार ने सबसे पहले तो मॉडल एक्ट लाया 2003 का, जिसको बहुत सारे राज्यों ने इंप्लीमेंट नहीं किया। हाल ही में ई नैम की भी बात की गई है, इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, जिसकी काफ़ी ज़्यादा सक्सेस है। अभी तक 164 लाख टन इस ई नैम के ऊपर बेचे गए हैं प्रोडक्ट्स, तो कुछ हद तक सक्सेस है। तो अभी हमारे पास हम कह सकते हैं कि मैं एक नेशनल मार्केट बन चुका है, लेकिन अभी भी बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड है। क्या फार्मर के पास विकल्प है? इस विकल्प को बढ़ाने के लिए ही केंद्र सरकार ने farmer produce trading and commerce act 2020 लेके आए है। अब मैं अगर किसान हूं तो मुझे विकल्प है, अगर मैं चाहूं तो मैं जाके मंडी में बेच सकता हूं, अगर मैं चाहूं तो मैं किसी और ट्रेडर को बेच सकता हूं, similar to any other commodity, क्योंकि चॉइस है मेरे पास। ऑलरेडी ई नैम तो है ही मेरे पास, इलेक्ट्रॉनिक नेशनल मार्केट तो है ही, मैं उस पर भी बेच सकता हूँ, मैं किसी प्राइवेट प्लेयर को बेच सकता हूँ, किसी एक्सपोर्टर को बेच सकता हूँ, किसी बड़ी इंडस्ट्री को बेच सकता हूँ, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में जा सकता हूँ। तो अभी ज़्यादा विकल्प बढ़ चुके हैं। लेकिन इसका एक फ्लिप साइड भी है, एक एक्सप्लॉयटेशन वाला साइड। हम लोगों ने बात की कि ब्रिटिश टाइम पे वो लैंडलॉर्ड थे, तो अभी बहुत सारे फार्मर्स को ये लग रहा है कि जो बिजनेसमैन रहेंगे, जो एक्सपोर्टर्स रहेंगे, जो बड़ी कंपनीज रहेंगी, वो हमको एक्सप्लॉइट करेगी। तो that chance would be there I would say, लेकिन कम से कम इस चीज़ को एक वर्क करने का तो हम लोग एक मौका दे सकते हैं, ताकि हम लोग देखें कि किस तरह वर्क कर रहा है, so that we understand if the farmers are getting exploited. तो उस, इस एक्ट को बेटर करने की हमको कोशिश करनी चाहिए। लेकिन अगर एक विकल्प ज़्यादा मिल रहा है फार्मर को, जिससे फार्मर को रिम्यूनरेशन ज़्यादा मिलेगा, जिससे फार्मर की इनकम ज़्यादा बढ़ेगी, तो this is indeed a good step to certain extent. Let us see how it is going to work and judge this particular act later on. I hope this session was informative for you. That's it from my side. Thank you very much. Jai Hind.